नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 35 साल है और ये विदेश में रह रहे और वहाँ पर ये ट्रक ओनर है, खुद भी चलाते और प्लस इन्होंने ट्रक भी खरीदे और वहाँ पर ट्रकों की कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। और इनका कहना है मुझे बेसिक कोई तकलीफ़ नहीं है, इनको केवल तकलीफ़ है इस बात की कि जो फ्राइडे को पैसा आना है उसके बदले इनको पैसे की ज़रूरत पड़ जाती है मंगलवार को ही। तो जो चार पाँच दिन का गैप होता है उसके बीच में इनको पैसे मांगने पड़ते हैं। बस इतनी सी तकलीफ़ है, इसके अलावा इनको कोई जीवन में कोई मेजर तकलीफ़ नहीं है। और जिज्ञासावश इन्होंने पाम भेजा है। एक एक करके इनकी सारे प्लस माइनस हम इस पाम पर बाहर निकालेंगे कि क्या क्या खासियत है इनके पास। ये पाम को देखे तो यहाँ पर एक धनुषाकार बन रहा है। जब इस तरह से धनुषाकार बनता है तो व्यक्ति समझ शक्ति काफ़ी अच्छी होती है और जो जीवन में अपॉर्चुनिटी आती है उसको अच्छी तरह से ये लोग ग्रैब कर पाते हैं। दूसरी खासियत यहाँ पर स्पेस ज़्यादा मिला हुआ है। जब कहीं पर भी आपको पाम पर, किसी के भी पाम पर ये पार्ट पर आपको ज़्यादा स्पेस मिले तो आप आंख मूंद कर कह दीजिए कि आप जीवन में अमीर बनोगे। ये सिंपल सी थियरी है, इसमें कोई ज्ञान की आवश्यकता नहीं, व्यक्ति अमीर बनता ही है। तो इस पाम को देखें तो ये कंप्लीट स्क्वेरिश पाम है। व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को अच्छा खासा सक्सेसफुल बनाता है। अंगूठा भी काफ़ी अच्छा है तो व्यक्ति की पर्सनालिटी काफ़ी अच्छी रहती है। फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद, और सेकंड फैलेंज बहुत ज़्यादा बड़ा है तो ऐसे लोगों का एक माइनस पॉइंट होता है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात बताने में अच्छा खासा समय इनका निकल जाता है। जीवन में अच्छा खासा समय ये वेस्ट करते हैं केवल लॉजिक से बात करने में। सूर्य की उंगली देखिए कितनी बड़ी है, बहुत हिम्मती स्वभाव के होते हैं ये लोग। जेब में पचास हजार रुपये होंगे और पचास लाख की रिस्क ले सकते, इतने हिम्मत के स्वभाव वाले होते ये लोग। और ये इसी तरह का कार्य कर रहे हैं अपने जीवन में और इसी तरह कार्य करते करते अपने जीवन को सक्सेसफुल बना लेंगे। छोटी उंगली भी देखिए कितनी बड़ी है, और जिसका ये उंगली बड़ी और अंगूठा बड़ा हो तो व्यक्ति आधी जंग तो ऐसे ही जीत लेता है, यानी आम लोगों से ज़्यादा सक्सेसफुल रहता है जीवन में। और ये उंगली जब बड़ी होती है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और यहाँ पर देखें तो उंगलियाँ बड़ी है और साथ में फैलेंज भी बड़े है, तो ये थोड़े से स्लो हो जाते हैं। जो स्पीड में निर्णय लेना चाहिए वहाँ पर कहीं ना कहीं इनसे गलती होती है। स्पीड में बहुत एनालिटिकल पर्सनालिटी होती है।
अब इनके बुध पर्वत पर देखें, बुध पर्वत काफ़ी अच्छा है, बहुत खड़ी लाइन है, इस तरह से चल रही है। और ज़्यादातर ये देखा जाता है इस तरह की लाइन मैंने इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करने वालों के हाथ में भी दिखी है, पर फिलहाल इनके जीवन में ऐसा कोई रोल नहीं है। तो हो सकता है भविष्य में इस तरह का रोल इनके जीवन में आ जाए, जहाँ तक मुझे जानकारी है। और बुध पर्वत थोड़ा सा भी यहाँ से दबाओ तो व्यक्ति अपने मन की बात लोगों तक नहीं पहुँचा पाता। कहीं बिजनेस मीटिंग में बैठे हो या परिवार में बैठे हो, वहाँ से निकलने के बाद इनको याद आता है कि ये चीज़ बोलनी चाहिए थी, ये रह गई। पर खड़ी लाइनें हैं तो व्यक्ति सेवाभावी भी रहता है और हीलिंग क्वालिटी भी रहती है और बोली उसकी काफ़ी अच्छी होती है और व्यक्ति सुंदर भी होता है। और यहाँ पर इनके हर माउंट पर ट्राइडेंट बने हुए हैं। ये जो एपेक्स साइन होती है ये पर्वत के गुण को बढ़ा देती है। बुध का काम है व्यापार, वाणिज्य, विज्ञान, ये सारी समझ इनमें अच्छी खासी होगी। जैसे अभी ये ट्रक बिजनेस में है तो इनको टेक्निकल नॉलेज हो गई क्योंकि इनका बुध पर्वत काफ़ी अच्छा है। ये ट्राइडेंट बन जाने के बाद उसकी शक्ति बढ़ जाती है, प्लस व्यापार के गुण अच्छे खासे व्यक्ति के जीवन में आते हैं। सेम सूर्य पर्वत पर भी इसी तरह ट्राइडेंट बन रहा है, सेम इसी तरह। इस तरह का ट्राइडेंट व्यक्ति को सूर्य की जो माउंट होता है उसकी शक्ति को इंक्रीज कर देता है और उसके भी फल अच्छे खासे मिलते हैं, व्यक्ति को यश भी मिलता है। और यहाँ पर कोई स्ट्रांग सूर्य रेखा नहीं बनी हुई है। जब स्ट्रांग सूर्य रेखा नहीं होती तो व्यक्ति बेसिक सफलता जीवन में इजीली पा लेता है, ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ता। और यहाँ पर देखिए एक पूरा मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन बनी है, तो जीवन में एक से अधिक प्रॉपर्टी अपने जीवन में बनाएंगे। और ये जो साइन है, मैंने इनको पूछा मूड स्विंग का प्रॉब्लम है, पर ये लगभग उस चीज़ को समझ नहीं पाए। ये अर्ध शुक्र वलय जैसी स्थिति है। व्यक्ति सुबह अलग मूड में होता है, आफ्टरनून को अलग मूड होता है, शाम को अलग, रात को अलग, मूड चेंज होते रहता है। ये उसकी निशानी है। अगर ये है तो ये धन के मामले में इनको हेल्प करेगी। और शनि पर्वत काफ़ी फ्लैट है, हाँ थोड़ा सा उभार हल्का सा है, हो सकता है व्यक्ति सुबह उठने में थोड़ी सी तकलीफ होती हो, पर बाकी ओवरऑल काफ़ी फ्लैट है, तो व्यक्ति एनर्जेटिक रहता है दिन भर। और यहाँ पर देखें तो कंटिन्यू फेट लाइन एक इस तरह से जा रही है, एक इस तरह से जा रही है, एक और जा रही है, यानी बुढ़ापे में इनके पास मल्टीपल इनकम के स्रोत जीवन में क्रिएट होंगे। कई जगह से इनके पास इनकम आती रहेगी और बुढ़ापे तक इनके पास इनकम की कोई प्रॉब्लम रहने वाली नहीं है।
और यहाँ पर एक छोटा सा यानी मध्यम टाइप का स्क्वायर बन रहा है, तो कोई ना कोई पुश्तैनी जमीन जायदाद का भी लाभ इनको जीवन में प्राप्त होगा। और सेम यहाँ पर भी एपेक्स बना हुआ है। तो ये जो साइन होती है ये इस ग्रह के फल को बढ़ा देती है। अब ये पैसा देने वाला ग्रह है तो ये और एनर्जेटिक और प्लस एनर्जी भी मिलती है इसके कारण, तो ये प्लस पॉइंट है। अब गुरु पर्वत पर चले तो सेम वस्तु यहाँ पर भी है। ये सारे गुणों को बढ़ा देता है। जब किसी हाथ में इस तरह से ट्राइडेंट बने हो तो ये भी एक प्लस पॉइंट माना जाता है किसी के भी हाथ में। अगर आपका सिंपल ग्रह है और इस पर ट्राइडेंट बने हुए हैं तो आपको उस ग्रह की शक्ति का इजाफा हो जाता है, फायदे उसके अच्छे मिलते। तो ये पारिवारिक सुख व्यक्ति को अच्छा मिलता है, अपने कार्य का विस्तार बहुत अच्छी तरह से करता है अपने जीवन में व्यक्ति, और खाने का शौकीन होता है। और यहाँ पर थोड़ी सी हॉरिजॉन्टल लाइनें भी चलती है, ये कभी ना कभी इनको मल्टीपल इनकम की ओर लेकर जाएगी। अब इनके अंदरूनी मंगल को देखें तो काफ़ी क्लीन एंड नीट है, तो शरीर की एनर्जी तो अच्छी खासी रहेगी, पर थोड़ी सी लाइनें भी चल रही है, ये व्यक्ति को चिंतित स्वभाव देती है। ये एक माइनस पॉइंट रहता है, पर इतनी भी नहीं है कि ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात है, पर अंदरूनी मंगल काफ़ी उभार लिए हुए है, तो शरीर की एनर्जी तो एक स्पोर्ट्स पर्सन की तरह इनमें होगी। और सेम बाहरी मंगल भी इसी तरह उभार लिए हुए है। ये जब इतना अच्छा रहता है तो व्यक्ति साहसी होता है। दूसरी चीज होती है, व्यक्ति जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है, किसकी सहायता नहीं लेता। पर इस पर्वत पर देखे तो थोड़ी सी दो तीन लाइनें दिख रही है, ये कभी ना कभी पुलिस केस, पुलिस केस तो नहीं कह सकते, पुलिस स्टेशन और कोर्ट के दर्शन इनको करवा सकती है। और काफी अच्छा मंगल है। और जब चंद्र पर्वत यहां से इस तरह से थोड़ा सा भी दबाओ तो व्यक्ति दस बातें बोलेगा, उसमें से छह काम की नहीं होगी, केवल चार काम की होगी, यानी बातूनी किस्म के इंसान रहते हैं। पर इनका चंद्र पर्वत विदेश में रह रहे तो ऑलवेज अच्छा ही रहता है व्यक्ति का। और इनकी जीवन रेखा भी पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। इसने ये खेल कर भी लिया, ये विदेश में ही सेटल है और अच्छे खासे डेवलप कंट्री में सेटल है, महासत्ता है उस कंट्री के अंदर ये सेटल है। और यहाँ पर देखें तो ये यात्रा रेखा है, ये बार बार इनको विदेश यात्रा कराती रहेगी। और चंद्र पर्वत जिसका अच्छा होता है वो रहता, यानी नई नई चीज़ें करने का उसका शौक होता है, सोच उसकी काफ़ी अच्छी होती है और निर्णय शक्ति काफ़ी अच्छी होती है।
और जो परचेस करेगा वो वैल्यू फॉर मनी होता है। और यहाँ पर देखें तो बुध रेखा भी बनी हुई है और इसके द्वारा एक मनी ट्रायंगल भी बन रहा है। मनी ट्रायंगल तो बहुत बड़ा नहीं है, पर भविष्य में अगर ये रेखा कंप्लीट इस तरह से हो जाती है तो ये बहुत बड़ा ग्रेटर ट्रायंगल बनेगा, जो फिलहाल है नहीं। फिलहाल इतनी सी रेखा है, ये अप टू एंड तक टच नहीं हो रही है, हल्की सी होगी तो अच्छी बात है। तो ये अच्छा खासा ग्रेटर ट्रायंगल बनता है तो व्यक्ति बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपत्ति अपने जीवन में जमा कर लेता है। और साथ में दूसरी बुध रेखा भी इनके हाथ में बनी हुई है। बहुत सिंपल पाम है, ज़्यादा कुछ है नहीं। यहाँ पर देखें तो केवल एक शुक्र पर्वत पर एक पूरी लाइन शुक्र रेखा जाती है। ये व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ देती है। और साथ में शुक्र पर्वत भी देखिए कितना अच्छा है, और साथ में गुरु भी, दोनों मिलकर व्यक्ति के जीवन में धन के मामले में काफ़ी संपन्न बनाएंगे इनको। अभी भी संपन्न होंगे, आगे और संपन्नता इनके जीवन में आएगी। और जिनका शुक्र अच्छा होता है वो खुद का प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छा होता है, अच्छे कपड़े पहनेगा, अच्छी तरह से रहेगा, लाइफस्टाइल उसकी काफ़ी अच्छी रहती है। अब इनकी हृदय रेखा, सिंपल सी हृदय रेखा, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, गुरु से टच होकर सीधी चल रही है और ये एक फ्लट लाइन भी बनी है। अब जब आपकी सीधी रेखा होती है और गुरु से निकलती है तो एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है, आप भरोसे लायक इंसान होते हो। दूसरे थोड़े से आदर्शवादी होते हो, यानी एक्सपेक्टेशन लेवल बढ़ जाती है व्यक्ति की। तो पारिवारिक मामले में कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट होता है, क्योंकि घर के लोग पेड नहीं होते। और जब सीधी रेखा होती है तो एक और माइनस पॉइंट होता है, घर वालों को कंप्लेन होती है कि आपके दिल में प्यार नहीं है। इनको प्यार का प्रदर्शन करने ही नहीं आता, दिल में रहता है प्यार पर ये शो नहीं कर पाते। इस तरह की मानसिकता इनकी रहती है और ये एक्सपेक्टेशन बढ़ाती है। तो पारिवारिक रूप में तो थोड़ा सा कभी-कभी प्रॉब्लम क्रिएट करती है, पर कमर्शियल लेवल पर इस तरह की हार्ट लाइन व्यक्ति को कमर्शियल सक्सेस ज़्यादा दिलाती है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहती है, खुद भी बहुत अच्छी तरह से काम करता है व्यक्ति और हाथ के नीचे के लोगों से भी अच्छी तरह से काम कर रहा होता है। और हार्ट लाइन में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपना जीवन बहुत अच्छी तरह से उत्तम रूप से जी पाएंगे। और इन्होंने कहा भी है, मेरा जीवन में मुझे कोई ज़्यादा तकलीफ है भी नहीं। अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो यहाँ से शुरुआत हो रही है और ये सीधी चलकर थोड़ी सी बैंड हो रही है।
तो ये अंदरूनी मंगल से जब माइंड लाइन शुरू होती है तो व्यक्ति प्लान बहुत बनाता है और ज़्यादातर प्लान दिमाग में रहते, इंप्लीमेंट नहीं होते, और थोड़ी सी झुकाव लेती है तो व्यक्ति का इमेजिनेशन पावर बढ़ता है। जैसे उम्र बढ़ेगी थोड़े से धार्मिक बनेंगे और घर में किसी एक व्यक्ति को बोल बोल करेंगे। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी बोल बोल करना इनका बढ़ते जाएगा। ये एक माइनस पॉइंट रहेगा। बाकी माइंड लाइन भी थोड़ी सी मोटी है तो प्रेशर ये ज़्यादा ले रहे हैं आगे बढ़ने का, और ये लगभग ये प्रेशर यहाँ तक दिख रहा है 42 तक। उसके बाद माइंड लाइन काफ़ी अच्छी स्मूथ है, यहाँ तक ये मोटी लग रही है। इस पीरियड तक 42 तक ये जीवन में प्रेशर लेंगे। अब इनकी जीवन रेखा को देखें। जीवन रेखा पर सबसे प्लस पॉइंट ये है, केवल एक राहु रेखा उम्र 27 के आसपास इनके जीवन में कोई ना कोई कष्ट आया होगा और उसके बाद कोई ऐसी राहु रेखा नहीं है जो इनके जीवन रेखा को कट करती हो। इससे उत्तम हाथ कोई हो ही नहीं सकता जिनके हाथ में राहु रेखा ना हो, यानी कोई रुकावटें जीवन में आती ही नहीं। ये भी राहु रेखा दिख रही है तो ये कोई कट नहीं कर रही है। और यहाँ पर ऑफशूट देखे तो 42 के आसपास एक ऑफशूट है, एक 45 के आसपास है, एक 48 के आसपास है और एक 50 के आसपास है। ये इतने ऑफशूट इनको जीवन में अच्छी खासी सफलता दिलाएंगे। और एक ये जो ऑफशूट है ये 40-42 के आसपास इनको कोई ट्रिमेंडस सक्सेस दिलाएगी। और इनके जीवन में देखिए यहाँ तक ये जीवन रेखा इस तरह से चली और ये बीच में गैप आया तो ये बहुत बड़ा बदलाव इनके जीवन में आया। ये इंडिया से सीधे फॉरेन चले गए और ये बीच वाला थोड़ा सा पीरियड होगा, ये संघर्ष वाला होगा इनके जीवन में, और ये ऑफशूट इनको कोई ना कोई बेनिफिट जीवन में देगा जरूर। और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम, ये सीधी चल रही है। बुढ़ापे में ये थोड़े से मोटे बनेंगे, पर 60 साल के बाद, 60-65 के बाद इनके शरीर में थोड़ा सा मोटापा आएगा। बाकी जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है, कोई टेंस लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो ऑफशूट जा रहे उसके साथ साथ इस तरह से ऑफशूट जा रहे, तो इस पीरियड में इनको अच्छी खासी सफलता मिलेगी। अब इनकी फेट लाइन को समझने के लिए, जो इनका प्रश्न था उसको समझने के लिए एक क्लोजअप का इनका सहारा लेते हैं हम। ये इनके धन रेखा का क्लोजअप यहाँ पर देखें तो ये यहाँ से शुरुआत हुई और एक कट उम्र लगभग इनको तीस इकतीस के आसपास या बत्तीस के आसपास एक कट लगा और ये वर्तमान पीरियड में यहाँ पर चल रहे और यहाँ पर देखें तो इनकी धन रेखा में कुछ दम ही नहीं है और एक शिफ्टिंग चालू है, एक कट यहाँ पर भी है। यानी ये जो उम्र होगी इनकी पैंतीस से लेके सैंतीस तक की, ये थोड़ी सी तकलीफदायक रहेगी। ये जो इनके प्रश्न है वो यहाँ पर ही दिख रहा है। देखो ये पैंतीस साढ़े चौंतीस के आसपास का इलाका और ये सैंतीस का इलाका, इसमें धन रेखा शिफ्ट हो रही है। तो कोई ना कोई बदलाव इनके कमाई के माध्यम में आने वाला है या कोई डेवलपमेंट इनके जीवन में होने वाला है। और यहां से लेके ये फेट लाइन इस पीरियड तक थोड़ी सी डार्क है, जैसे एक रेखा चली और उस पर इस तरह से कर लिया हो तो ये डार्क है। तो यहां पर एक मेजर प्रॉब्लम ये आता है व्यक्ति के जीवन में, थोड़ा सा बंधन वाला जीवन लगेगा इनको। ऐसा लगेगा जैसे किसी ने जकड़ के रखा है, बहुत ज्यादा आगे बढ़ने नहीं मिलेगा इनको। रुकावटें तो नहीं कह सकते, पर ऐसे जैसे पकड़ के रखा हो किसी ने जंजीर से, इस तरह से इनको महसूस होगा। और इसके बीच में ही एक हृदय रेखा से एक रेखा आ रही है, तो ये लगभग इनको 43 के आसपास इनको कोई बड़ा, बड़ा इन्वेस्टमेंट इनके जीवन में होगा। और इसके बाद ये फेट लाइन काफ़ी स्मूथ होकर, यानी यहाँ से इनके जीवन का विकास जो होना चालू होगा, ये चालीस, बयालीस, फोर्टी थ्री के बाद इनके जीवन का रफ्तार बहुत स्पीड में बढ़ेगा, क्योंकि ये फेट लाइन काफ़ी स्मूथ होकर ये सीधी यहाँ चली, एक और फेट लाइन डेवलप हो रही है पचास के आसपास से, और एक और इस तरह से जा रही है। तो बुढ़ापे तक इनकम करते रहेंगे। ये भी पीरियड इतना खराब नहीं होगा, पर कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होगा इनको कि किसी ने जकड़ के रखा है, जो इनको ज़्यादा विंग चाहिए। एक तो पॉजिटिव बदलाव आने वाला है, इनके जीवन में बदलाव का दौर चालू है, छत्तीस से इनके जीवन में बदलाव आना शुरुआत हो जाएगी, पर फिर भी एक रुकावट इनके जीवन में है और ये कट है, तो इनको कोई ना कोई आर्थिक नुकसान भी जाएगा साढ़े छत्तीस सैंतीस के आसपास। कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम इनके जीवन में आएगा, जैसे यहाँ पर आया था, ये थोड़ा सा बड़ा था, ये भी थोड़ा सा आएगा इनके जीवन में। और यहाँ से लेके यहाँ तक का पीरियड इतना मज़ेदार नहीं रहेगा, पर उसके बाद वापस जीवन की गाड़ी स्मूथ चलनी चालू हो जाएगी और ये अच्छा खासा प्रोग्रेस अपने जीवन में करेंगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।